इ गोपालगंज जिला के कुचायकोट प्रखंड के एगो छोट गांव बाजार सिरसिया ह। अब से पहिले एह गांव के लोग पारंपरिक विधि से ही गेहूं के खेती करत रहल। जीविका के द्वारा संगठित समूह से जुड़ला के बाद एह गांव के लोग पारंपरिक विधि द्वारा गेहूं के खेती छोड़ के अब धीरे धीरे श्री विधि से गेहूं के खेती कावर जुड़ रहल बा। एक समूह से दूसरा समूह तक धीरे धीरे श्री विधि से गेहूं के खेती के जानकारी पहुंच रहल बा आ लोग एकरा के सीख के धीरे धीरे जमीन पर उतार रहल बा।
इसरावती दीदी, इसरावती दीदी घरे बानी?
हाँ हाँ दीदी, आओ तनी, बानी बानी घर ही बानी।
प्रणाम दीदी।
प्रणाम दीदी, प्रणाम। का दीदी, सब दीदी एके बार हमारे घरे आयल बानी, कुशल मंगल बानू?
हाँ दीदी, से कुशल। समूह में हमने सुनी हसन जीविका वाला भैया लोग से आकि श्रावती दीदी आज श्री विधि से खेती करे वाला बानी, यही से हमनी रवा लगे उ सीखे वैनी हसन।
हाँ हाँ दीदी, रोज सब तो बहुत बढ़िया समय पे आइल बानी। दीदी रोपनिए खातिर आई सब सामान हम इकट्ठा करत रहनी हम। आई रह सब देखे जे का का सामान लागता। ई है दीदी उपचार कईल गेहूं के बीज। पाँच कट्ठा खातिर ई अढ़ाई किलो बीज बा। दीदी हई बा इंची टेप, एकरो जरूरी होला। हई खुरपी है, एहू के जरूरी होला। दीदी हई एगो लंबा रस्सी है, में हर आठ इंची पर निशान लगावल बा। हई देखी दीदी, एगो कुदारियो के जरूरी होला। दीदी अब सामान रोहलन सब देख लानी, अब चले के खेत में रोपनी करे।
हाँ चले के हमनी एक गो सामानवा ले ले तनी सन।
हई हमर पाँच कट्ठा खेत बा तीस किलो जैविक खाद पाँच किलो डाई और अढ़ाई किलो पोटास दे देले बानी। अब खेत के तैयार करे जा रहल बानी। दीदी देखी ले अपने खेत के हम चारों तरफ एक फीट गहरा हम नाला बना रहल बानी।
तो दीदी अब देखी लोगिन एक फीट गहरा के नाला हम बना देले बानी है नु। बोली तो हम नाप के देखा भी सकतनी रउआ के। देख ली लोगिन बा नु एक फीट गहरा।
दीदी ए नलवा के कौन काम बा?
ये नालवा से पानी डालला से एक भी पौधा के नुकसानी ना पहुंची।
दीदी हे नालवा त बन गइल एकरा बाद का कइल जाव?
चली दीदी एक बाद अब का करे के बा हम कर के बताई तनी। चली लोगिन। दीदी देखी लोनी पाँच कट्ठा के खेत बा, हम चारों तरफ से नाला बना देले बानी। अब देखी दीदी है रसरी बा आठ इंच के में चिन्हा हम लगा देले बानी। अब देखी दीदी आठ इंच के दूरी पर दू दू दाना हम रोपतनी।
का कहतनी दू दू गो दाना?
हाँ दीदी दू दू दाना आठ इंच के दूरी पर रोपाई।
केसिया पाक गईल आज तरीक ले त दू दू गो दाना हम ना देखले रहनी है। ई तो पूरा हम देखतनी जे नया विधि होता।
चिन्हवा तो लागिए गइल बा, अब दू दू दाना रोपतनी। अब देखी दीदी यही आठ इंची के दूरी पर दू दू दाना रोलन रोपे लोगन। दीदी सीढ़ी विधि से बीज के बीज और लाइन के लाइन आठ इंची के दूरी होखे के चाही। देखी दीदी अब दूसरा लाइन लेवे खातिर ये आठ इंची के डंटा हवे। अब दूसरा लाइन खातिर ये डंटा एजा हम रखतनी। अब देखी दीदी ये दूसरा लाइन खातिर ये डंटा अब रखतनी। अब दीदी अब एहू बगल आठ इंची के चिन्हा देखिए दे देतनी। दीदी अब देखिए ये बगल से ये बगल चिन्हा अब लगाओ तनी।
दीदी बीज से बीज आ लाइन से लाइन आठ इंची दूरी काहे खातिर रखतानी?
चली दीदी थोड़ा छावा बैठ के हम बता देतनी चली।
चले
जौन रूबी दीदी पूछत रहनी हाँ बीज से बीज और लाइन से लाइन की दूरी आठ इंची रखला से क गो हमने के फायदा बा। वैसे पौधा में धूप हवा भोजन अलग अलग और ज़्यादा ज़्यादा हिस्सा मिलता। दीदी पहले से जौन बोअल बा खेत अगर जो कहीं कहीं बीज नइखे जामल तो मैं फिर रवा बीज लगा सकतनी।
दीदी इसराती दीदी जौन कहनी ह तौन हमनी के समझ गनी ह। श्री विधि से कौन फायदा बा हमनी के बताई।
दीदी हमने के सीढ़ी विधि खेती कइला से पौधा के तंदुरुस्ती होला। दीदी और एगो बात बा जे विधि में बीजो और कम लागेला। हमनी के जर्नल विधि से करतनी स त तीन किलो कट्ठा बीज लागता, जबकि हमनी के सीढ़ी विधि से खेत बोअतनी स तब पाँच सौ ग्राम कट्ठा लागता।
तो दीदी हमनी के एक कट्ठा में अढ़ाई किलो बीज बच गई।
अब तो रउआ लोगिन सही सही से समझ गनी लोगिन। ये सीढ़ी विधि से उपज भी ज्यादा होता। विद्यावती दीदी अब ये तू बताव ये जर्नल विधि से कितना उपज होला तारा?
हमनी के जने विधि से एक कट्ठा में पचास किलो से साठ किलो होला।
दीदी सीढ़ी विधि से खेती कइला पर एक क्विंटल से एक क्विंटल बीस किलो तक उपज होला।
दीदी अब त श्री विधि के फायदा हमनी के समझ गनी सन। अभी बताई एमे कोनो सावधानियो रखे के पड़ी।
दीदी अंकुरित बीज के हो गइला से उ समय से बो देवे के बा ना तो उ सड़ भी जाइए और सूख भी सकता।
दीदी हमनी के श्री विधि से गेहूं के खेती करे के बारे में समझ गनी। अब बाकी किसान दीदी भैया खातिर राउर कौनो संदेशो बा?
सभी किसान भैया दीदी से हमारे इतने अनुरोध बा कि रउआ लोगिन सीढ़ी विधि से गेहूं के खेती करी आ ओमे और ज्यादा से ज्यादा उपज प्राप्त करी।
दीदी आज रउरा हमनी के श्री विधि गेहूं के खेती के बारे में बहुत बढ़िया से दीदी आज रउरा हमनी के बतौनी, एकरा खातिर रउरा के धन्यवाद।
रउआ सभे के धन्यवाद।